हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, मार्केट को बेसब्री से और काफ़ी दिनों से जिस खबर का इंतज़ार था, आखिरकार वो खबर आ ही गई है, मतलब पास में आ चुकी है। जैसे कि आज अक्टूबर महीना ख़त्म हो रहा है और कल है दोस्तों एक नवंबर, ठीक है। तो इस दिन होने वाला है दोस्तों इस कंपनी के लिए बहुत बड़ा दिन। हो सकता है कि ये स्टॉक कल के डेट में एक धमाका देखने को हमें मिले। खैर वो तो अभी बहुत रीज़न चल रहे हैं उस स्टॉक के पीछे, उस कंपनी के पीछे को बहुत सारी उठापटक भी देखने को मिल रही है। अब वो क्या रीज़न है कल वो हम फाइंड आप लोगों को करके बताते हैं और कौन सा स्टॉक है ये भी हम आप लोगों को बताते हैं। चलिए वीडियो को फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक और चीज़ मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों आप लोगों के लिए Profit guru की क्लास चैनल का लिंक दिया हुआ है, जाइए फटाफट से उस चैनल को विजिट करिए, सब्सक्राइब करिए, क्योंकि डेली बेसिस पे वहाँ पर आप लोगों के लिए बेहतरीन स्विंग ट्रेड का स्टॉक और दोस्तों intraday trading tips का जो वीडियो रहता है वो आप लोगों तक लाया जाता है। तो चलिए सबसे पहले आप लोगों को वो उस कंपनी के मैं फाइनेंशियल कंडीशन दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है, एनएससी बीएसई दोनों एक्सचेंज पे कंपनी लिस्टेड मिलेगी। कंपनी का मार्केट कैप है सड़सठ हज़ार छः सौ छप्पन करोड़ का, ठीक है। पी अर्निंग रेशियो की अगर मैं बात करता हूँ, थोड़ा महंगा हमें देखने को मिल रहा है, वो है दो सौ इक्यावन का। रिटर्न ऑन इक्विटी अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों ग्यारह दशमलव छः परसेंट का, ठीक है। रिटर्न ऑन एम्प्लॉय सोलह दशमलव पाँच परसेंट का। साथ में बुक वैल्यू आप देख सकते हो, करंट मार्केट का प्राइस, साथ में बावन बिक का बावन बिक का लोअर फेस वैल्यू आप देख के चल सकते हो, ठीक है। इन इत, इतनी चीज़ देखने में आपको मोमेंटम पता चला होगा, ठीक है। उसके बाद लास्ट एक साल का अगर चार्ट एनालिसिस करते हैं, ठीक है, तो जो फिफ्टी डी एम ए है, ठीक है, और 200 डी एम है, उसके ऊपर ही अभी क्या कर रहा है दोस्तों, स्टॉक ट्रेडिंग कर रहा है। मतलब दोस्तों उतनी कुछ दिक्कत वाली बात हमें देखने को नहीं मिल रही, ठीक है। मार्केट जैसा रिवर्सल होगा स्टॉक में भी एक रिवर्सल पैटर्न हमें देखने को मिलेगा। अब देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि आपको ये कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री मिलेगी। कंपनी की फंडामेंटल कंडीशन में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही रहती है, ठीक है। इक्विटी का परफॉर्मेंस देखेंगे लास्ट तीन साल का बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है, डिविडेंड का पे आउट भी बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है, ठीक है। उसी के साथ साथ देखेंगे कि जिस प्रकार से अपना जो कंपनी का सेल्स ग्रोथ है वो थोड़ा पुअर देखने को मिल रहा है पास्ट फाइव ईयर का, इस प्रकार से बताया गया है, ठीक है। अर्निंग इंक्लूडेड अदर इनकम, मतलब दोस्तों जब क्वार्टरली रिजल्ट ये कंपनी पेश करती है तो उसमें अदर इनकम भी शो करती है, तो ये पसंद नहीं आता है। और जो डेप्ट है वो दोस्तों कंपनी का किस प्रकार से इंक्रीज होता है वो आप यहाँ पर देख सकते हो। तो ऐसा कुछ पॉजिटिव और ऐसा कुछ नेगेटिव क्वालिटी हमें देखने को मिल रहा है। साथ में क्वार्टरली रिजल्ट की अगर मैं बात करता हूँ तो जब क्वार्टरली रिजल्ट पर आप फोकस करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो दिसंबर 2018 में कंपनी का क्या सेल्स रहा था, ठीक है, मार्च 19 में क्या था, जून 19 में कम हो गया था, सितंबर 19 में फिर बढ़ गया था, दिसंबर 19 में बहुत ही शानदार तरीके से बढ़ा था, मार्च 20 में फिर घट गया था और जून 20 में यहाँ पर जब पेंडेमिक आया था, जब इस कंपनी के दोस्तों कंडीशन ख़राब हो गई थी क्योंकि ऑपरेटिंग इनकम भी माइनस में आ चुका था। और उसके बाद सितंबर 20 में यहाँ पर तो पूरी हालत ख़त्म हो चुकी थी। दिसंबर में जैसा जैसा लॉकडाउन थोड़ा हटता गया, कंपनी की सिचुएशन अच्छी हुई, लेकिन जून क्वार्टर में दोस्तों एक बार फिर से कंडीशन बिगड़ गई। अब सभी को दोस्तों इंतजार है क्वार्टर सेकंड के नंबर का जो आने वाले कल की डेट में, जो है दोस्तों 1 नवंबर की डेट। और उसी के साथ साथ प्रॉफिट की अगर मैं बात करता हूं तो प्रॉफिट आप देख सकते हो, जब कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा रहा ना तब कंपनी ने बहुत अच्छा प्रॉफिट भी अपने हिसाब से निकाला है। उसी के साथ साथ प्रॉफिट एंड लॉस पूरे साल भर को कंपेयर करता हूं मार्च 2015 से, तो आप देख सकते हो कंपनी का जो सेल्स ग्रोथ है, ठीक है, वो इंक्रीज होते गए, लेकिन, अ, 2018 में कम हो गया था, 19 में फिर बढ़ गया था, 20 में भी अच्छा खासा देखने को मिला और 21 में दोस्तों पेंडेमिक के कारण पूरा पिटा गया था इस कंपनी का सेल्स ग्रोथ। अगर मैं प्रॉफिट की बात करता हूं तो देखिए प्रॉफिट कितना शानदार देखने को मिल रहा था और ये प्रॉफिट यहां पर आके पूरा ख़त्म हो गया, लेकिन दोस्तों कंपनी ख़त्म नहीं हुई, ये मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं उसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की आपको बात करता हूँ तो आप शेयर होल्डिंग पैटर्न यहाँ पर देख सकते हो। प्रमोटर्स के पास अच्छा खासा स्टेक है, एफ I I के पास भी इसमें बहुत अच्छा स्टेक है और डी I I के पास भी इसमें बहुत अच्छा स्टेक देखने को मिल रहा है। मतलब ये सितंबर क्वार्टर का परफॉर्मेंस है जून क्वार्टर के कंपेयर में, ठीक है। तो देखा जाए ओवरऑल का परफॉर्मेंस तो दोस्तों इस कंपनी की फाइनेंशियल कंडीशन हमें बहुत अच्छी देखने को मिल रही है, ठीक है। अगर इस कंपनी का मैं रिटर्न ऑन पैटर्न मार्केट में दिखाता हूं, उससे पहले लास्ट ट्रेडिंग सेशन का हम परफॉर्मेंस देखते हैं, ठीक है। लास्ट ट्रेडिंग सेशन की अगर मैं बात करता हूं तो साढ़े सात परसेंट की इस स्टॉक में गिरावट आ गई थी, आठ सौ बयालीस रुपये अस्सी पैसे पे स्टॉक क्लोज हुआ था। अब यहां पर तो आप लोगों को पता चल गया होगा कि स्टॉक हम किस स्टॉक की बात करें, नहीं भी पता चला तो आगे बताने वाले। प्रीवियस क्लोज देखिए, ओपन देखिए, हाई देखिए और लो देखिए, ठीक है। उसी के साथ साथ वॉल्यूम की कंडीशन अगर देखेंगे, आठ करोड़ अट्ठाईस लाख क्वांटिटी का वॉल्यूम है, साथ में बावन बिक का हाई, बावन बिक का लो आपको देखने को मिल रहा है। उसी के साथ साथ आप देख सकते हो स्टॉक का डिलीवरी पैटर्न जो लगभग सत्रह परसेंट से ज़्यादा है। क्वांटिटी की अगर मैं बात करता हूँ, एक करोड़ चौवालीस लाख क्वांटिटी हमें देखने को मिल रही है। उसी के साथ साथ कंपनी इन्फॉर्मेशन की अगर मैं बात करता हूँ तो कंपनी इन्फॉर्मेशन पे आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जो फाइनेंशियल रिजल्ट है वो कल की डेट में आने वाला है। क्यों? क्योंकि दोस्तों ये रिजल्ट इतना इंपॉर्टेंट हो गया है पूरे मार्केट के लिए, पूरे STOCK MARKET के लिए। क्यों इंपॉर्टेंट हो गया दोस्तों? क्योंकि बहुत बड़ा रीज़न इसके पीछे छुपा हुआ है, ठीक है। अभी इन्होंने स्प्लिट का अनाउंसमेंट किया था, अब स्प्लिट दिया, डिविडेंड का अनाउंसमेंट किया था, डिविडेंड दिया, लेकिन यहाँ पर अभी कुछ भी नहीं देखने को हमें मिल रहा है कॉर्पोरेशन एक्सचेंज, ठीक है। हम बात करें दोस्तों I R C T C की, ये तो आप लोगों को पता चल गया था। अब आप लोगों को पता है कि स्टॉक में दोस्तों कितना बड़ा फॉल आया, ठीक है, बहुत बड़ा फॉल आते देखने को मिला जब चौंसठ सौ रुपये के स्टॉक के प्राइस से गिरावट आई थी, चार हज़ार रुपये के प्राइस पे स्टॉक स्प्लिट हुआ, ठीक है। स्प्लिट होने के तुरंत दूसरे दिन बाद दोस्तों गवर्नमेंट ने अनाउंसमेंट कर दिया कि अब हम आईआरसीटीसी से दोस्तों जो ऑनलाइन टिकट बुकिंग है उसमें से 50% रेवेन्यू लेंगे, मतलब जो 50% प्रॉफिट है वो हम शेयर करेंगे, मतलब 50% आईआरसीटीसी रखेंगे, 50% हम लेंगे। स्टॉक दूसरे दिन दोस्तों 25% तक गिर चुका था, लेकिन दोस्तों गवर्नमेंट ने उसके जो फैसले को है दूसरे दिन वापस लिया। तो यहाँ पर दोस्तों बहुत बड़ा खेल होते देखने को मिला है, बहुत बड़ा। आप देख रहे होंगे स्टॉक में दोस्तों जिस प्रकार से ग्रोथ थी लास्ट एक साल से, उससे कई गुना तेज़ी से स्टॉक भागा। जिस प्रकार से ग्रोथ थी, मतलब ग्रोथ ना के बराबर थी। हम नहीं बोल रहे कंपनी बेकार है, ठीक है, हम नहीं बोल रहे कंपनी अपने बिजनेस को एक्सपेंड नहीं कर रही है, सब कुछ ठीक है, लेकिन दोस्तों स्टॉक में भारी भरकम तेजी देखने को मिली, ठीक है। स्टॉक को एक ही दिन में दोस्तों 2000 पॉइंट गिरा दिया गया, ठीक है। शेयर होल्डर को समझने का मौका नहीं मिला, संभलने का मौका नहीं मिला, ठीक है। उसके बाद जहां एक्सपेक्टेशन था कि दोस्तों स्टॉक 6000, 6500, 7000 पे स्प्लिट होगा, वो स्प्लिट हुआ दोस्तों 4000 रुपये पे, ठीक है। 4000 रुपये पे स्टॉक स्प्लिट हुआ, छोटे से प्राइस पे आ गया, अट्रैक्शन हो गया दोस्तों शेयर होल्डिंग, ठीक है, शेयर होल्डर अट्रैक्शन हो गए, इन्वेस्टर अट्रैक्शन हो गए, स्टॉक को फिर भगाया गया 10 से 15%, ठीक है। और उसी दिन शाम को गवर्नमेंट ने अनाउंसमेंट कर दिया क्या कि हम आईआरसीटीसी के जो मेन बिजनेस है ऑनलाइन टिकट बुकिंग का, वहाँ से 50% अपना हिस्सा लेंगे। तो ये शेयर होल्डर के लिए और जो डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करते हैं आईआरसीटीसी की कंपनी में, उनके लिए बहुत बुरी न्यूज़ आते देखने को मिली और स्टॉक में दोस्तों 25% का लोअर सर्किट लगते देखने को मिला। अनएक्सपेक्टेड मोमेंट। यहाँ पर बहुत सारे ट्रेडर्स ने क्या किया होगा दोस्तों, पैनिक सिचुएशन क्रिएट करके अपना लॉस बुक किया होगा। अब इसकी भरपाई कौन करेगा, गवर्नमेंट करे या दोस्तों आईआरसीटीसी करे? क्योंकि सबसे बड़ा प्रश्न यही देखने को मिल रहा है। क्या? क्योंकि दोस्तों लॉस हुआ तो किसके कारण, एक छोटी सी गलती के कारण। जब आप लोगों को पता है कि आईआरसीटीसी देश की इतनी बड़ी कंपनी है, मोनोपोली इसका बिजनेस है, तो आप लोगों को इस प्रकार के कदम उठाना ही नहीं चाहिए। अगर मान लीजिए वो 50% बिजनेस उसके मेन बिजनेस में से, 50% हिस्सा उसके मेन बिजनेस में से आप लोगों को दे देगी, तो उसका क्या होगा, उसका क्या रोजगार दोस्तों 50% में से चल पाएगा या नहीं? क्योंकि गवर्नमेंट के पास तो ये 50% जो हिस्सा वो सूखा जाएगा, उसके पास तो दोस्तों 50% हिस्सा बचेगा जिसमें उसको खर्चा भी पे करना पड़ेगा, ठीक है। अब खर्चे में बहुत प्रकार के खर्चे आ जाते हैं, देन उसको ग्रोथ करने के लिए दोस्तों पैसा बचाना भी पड़ेगा, साथ में शेयर होल्डर को दोस्तों डिविडेंड भी देना पड़ेगा, ठीक है, और बहुत सारे दोस्तों यहाँ पर काम आ जाते हैं। तो ये सिचुएशन दोस्तों गवर्नमेंट को सोचना था। क्या ये एक सोची समझी हमें प्लानिंग देखने को मिली थी? क्या किसी ऑपरेटर की एंट्री दिलवाने के लिए इस प्रकार का मोमेंट देखने को मिला था, बहुत सारे डाउट यहाँ पर क्लियर हो रहे हैं। आप देखेंगे सोशल मीडिया पे बहुत सारे दोस्तों मीम्स हमें देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि आई नाम इसका भी है, आई नाम आईटीसी का भी है। तो ये बताया जा रहा है कि कमिंग सून आईटीसी के हिसाब से ही आईआरसीटीसी चलेगा, मतलब जिस रे रेंगते रेंगते I R I T C चल रहा है, अब वैसे ही आईआरसीटीसी चलेगा, ये बताया जा रहा है। तो दोस्तों आप लोगों को जब तक पूरा ऑफिशियली कुछ भी अनाउंसमेंट नहीं आता, जब तक कुछ भी गलती अपने पोर्टफोलियो में आईआरसीटीसी के स्टॉक से रिलेटेड नहीं करना है। हाँ, जो आपका प्लानिंग है इन्वेस्टमेंट करने का उसको कंटिन्यू कर सकते हो, अपना स्टडी कर सकते हो और अपनी जो भी वॉच लिस्ट है, ठीक है, उसको मेंटेन करके चल सकते हो। बाकी आपको तो पता है कि आईआरसीटीसी ने किस प्रकार से अपना रिटर्न दिया है। और साथ में दोस्तों कल इसके लिए बहुत बड़ा दिन एक नवंबर, तो कल पता चल जाएगा कि कंपनी का परफॉर्मेंस क्या देखने को मिला है, तो जिसके लिए आईआरसीटीसी को अपने फोकस में रख के चलिए, ठीक है। तो यही था आप लोगों के लिए एक बेहतरीन अपडेट। यहाँ पर जो अपडेट है हमने आप लोगों को क्लियर कर दिया है। ये अपडेट पसंद आया हो, ठीक है, साथ में जो हमने प्लानिंग की है दोस्तों जिस प्रकार से गवर्नमेंट से रिलेटेड, ठीक है, वो अगर आपको सही लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों नीचे कमेंट में अपनी राय भी बताइएगा। तो thank you दोस्तों।